फाई यार काफी ज्यादा देरी होगी है ड्यूटी के उपर पहुंचने पे लेकिन चलो कोई बात नी होपस हो भी तक प्रैजेंट आया वानी होगा आज उसने आना था और उसकी सिक्यूरिटी को सारे का सारा मैंने देखना था और आज पहला ही दिन है यार मेरा करके देख सकूँ यहाँ पे मेरी कुछ टीम के बंदे भी खड़े वे होंगे और मैंने उनको बोला था कि हर बंदे को सिक्यूरिटी चेक करने के बाद ही अंदर जाने दे आप भाई साब क्या चल रहा है प्रैजेंट अभी तक प्लेन से क्यो नहीं निकला अरे फ्रैकलिन अब यार यह क्या किया रहा है बैक की तलाशी क्यों नहीं दे सकता अरे फ्रैकलिन से आप इससे खुद पुछो ना फाई साब देखो अब सिक्यूरिटी आती है यहाँ पे फ्रैकलिन के अंडर और जब तक तुम तलाशी नहीं दोगे तुम अंदर नहीं जा सकते अरे सर बात समझने की कोशिश करो मैं बैक की तलाशी बिल्कु ली दे सकता मेरे बैक के अंदर स्पेशल कैमरा पड़े वें भाई साब स्पेशल कैमरा हो या कुछ भी हो हमें तुमारे पे कोई ट्रस नहीं है ना तो तुम हमारे यहाँ पे चाचा के बेटे हो और ना ही यहाँ प बस कुछ ना कुछ करता हूँ खुदी तलाशी ले लूँगा में इसकी ओके फ्रेक्लिंट सर तुम साइट पे हो जो हाँ भाई साब अब तुम मुझे बताओ कि क्या प्रॉब्लम है तुमारा और बैक की तलाशी क्यों नहीं दे रहे तुम मेरे बैक के अंदर काफी ज्यादा सेंसिटिव टूल्स वगएरा पड़े में कैसे टूल्स है दिखा दो और जलते बनो यहां से नहीं सर मैं आपको दिखा नहीं सकता अरे यार क्या करें पर इसका अरे फ्रेक्लिंट सर अगर इसके अंदर कोई बम वगएरा हुआ तो फिर बंदे सही करके तलाशी दे रहे हैं चलो ठीक है मैं जरा जाता हूँ प्रेजिट के प्लेन के करीब और वहाँ पे जाके देखता हूँ कि प्रेजिट अभी तक बाहर क्यों नहीं आया अबे किदर जा रहे हो तुम मैजे पेचाना नहीं का तुम लोगों ने अरे ठीक है ठ पाई साब मैं ही हूँ फ्रेंकलेन और ये देखो अभी तक प्रेजिट निकल क्यों नहीं रहा यार प्लेन से अरे क्या चल रहा यहाँ पर प्रेजिट अभी तक प्लेन से क्यों नहीं निकल रहा सर आप तो बाहर पहले के खड़े वे हो हाँ फ्रेंकलेन पहले का बाहर पुलेगा तो तुम निकलोगे, अचा चलो चोड़ो इस बात को, ये बताओ कि मेरी सिकेरोटी एकदम ठीक है ना, अरे भाई साब एकदम परफेक्ट, तुम टेंचन आलो, यहाँ पर किसी भी किसम का कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला, और अगर हुआ भी, तो मैं हूँ न तुम क्या हमारे साथ पुलिपे प्रॉटकोल में चलोगे प्वागे, अर तो इसके लावा कोई भी हल नहीं है, यहाँ पर, कि theoretically को तो अब नहीं देखने है, ठीक है ठीक है Faraklin, और हाँ कल से टाइम पर आ जाना, सर कल से तो मैं साथ प्रॉटकोल, वो तो कुई मसला नहीं हैं लेकिन हाँ यार मेरे लिए भी छोटा सा प्रोटोकोल लगवा दिया करो क्योंके यार ट्रैफिक सिगनल्स इतने ज्यादा तंग करते के मैं तुम्हारे तक पोच्छते पोच्छते देर हो जाती है मुझे अरे तो जल्दी निकला करो ना अच्छा ठीक है भाई साब कल से मैं जल्दी निकलूँगा लेकिन मुझे एक बात बताओ भी जाना किदर है तुमने अरे प्रैजिन्ट हाउस जाना और किदर जाना है पिछले दो दिन से में वर्ल्ड ट्रिप के ओपर था लेकिन थैंक गड़ वो ट्रिप मेरा खतम हुआ और काफी बड़िया रा मेरा ट् चलो ठीक है भाई साब आज हो तुम अरे वहां से किदर से आ रहे हो अरे फ्रैकलिन देखो मेरी बात सुनो मुझे यहां पर किसी भी बंदे के ओपर कोई भरोसा नहीं है मैं चाता हूँ कि तुम मेरी कार को ड्राइव भी करो और मेरी सिक्यरोटी का भी ख्याल रखो मतलब अरे फ्रैकलिन पर या उसकी टेंचन आ लो तूम अरे फ्रैकलिन यह लोग तो मेरे वहां पर भी अटेक करी जा रहे है यहां फ्रैकलिन में देख रहा हूँ लगता है कि सारे के सारे इंवालमेंस के अंदर अभे तुम छोड़ो सारी की सारी चीज में कार ले कर आता हूं उसके अंदर बैठो, मेरी कार भी बुलेट प्रूफ है, अबे भाई साब मेरे यहां पर गार से किदर चलेगे, पता नी किदर चलेगे, अबे जल्दी बैठो कार के अंदर, अरे फ्रैकरें इन सब ने हमारे उपर हमला किसनी कर दिया, फ्रैकरें यह तो वो कार नी है जो भी करना है, मुझे लग रहा है, यह लोग भी सारे के सारे इन्वाल्व है, इनको पता भी है कि यह तुमारी कार है, और इस कार के अंदर मैं बैठा हूँ, देखो फिर भी हमारी कार के ओपर फाइरिंग करें, अरे बोला ना, बिल्कुल भी टेंचन लेने की कोई ज़रूर देते हो, मैं जरा तुमारी यह पुलीस फोर्स का बंदो बस कर दूँ यहां पर, हाँ हाँ भाई साब, जितना टाइम लेना है ले लो तुम, ओके ओके ठीक है, बस पीछे ही रहना, जादा आगे जाने की ज़रूरत नहीं है, इन सब को मैं एकदम से तबाह कर दूँगा, अरे फ्रैकलिन, काफी ज्यादा यहां पर आम जनता भी है, अबे आम जनता गई, इस टाइम तेल लेने, पहले तुमारी जान बचेगी, तो बाकी की जनता को भी हम लोग देख लेंगे, और यह देखो ना, सारे के सारे पुलीस आफिसर्स तुमारे उपर अटेक कर रहे है इसका मतलब है, पुलीस यहां पर करप्ट हो चुकी है, फ्रैकलिन, मुझे तो पहले का पता था, कि यह लोग सारे के सारे करप्ट हैं, तो भाई साब तुमने पहले क्यों नहीं एक्शन लिया यहां पर, फ्रैकलिन असल में मुझे शक था ना, यकीन नहीं था, लेकिन बारूँगा अपनी गन से, ये देखो फाई साब ये तो गया, और कहां से बुलट सारी अबे, कहीं जारे की जरूरत नहीं है, मेरे पीछे रहो तुम, ये रहा फाई साब एक पुलीस आफिसर ये भी गया, बैठो कार के अंदर, निकले यहां से, अबे, ये किदर से आ क्य थैंग ओड इसको भी मार दिया, जल्दी जल्दी से बैठो, निकले यहां से हम लोग, मुझे ये वला एरिया बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा, हाँ फ्रैक्लिन सही कह रहे हो तुम, लेकिन यार एक बात की मुझे समझ नहीं पूलीस तुमारे पीछे किसली पढ़गी, फ् को प्रैजेंट हाउस के, तो वहाँ पे भी प्रॉब्लम हो सकता है, यहां पे तो हमने अल्रेडी काफी सारे पुलीस आफिसर्स को मार दिये, अभी सबसे पहले हमें पुलीस कमिशनर को चेंज करने के लिए तो काफी जादा पेपर वर्खनी करना पड़ता क्या, हाँ कार को रोकते हैं, और अब मुझे तुम यह बताओ क्या क्या करना है, देखो आज मेरा पहला दिन था तुमारी सिक्यरोटी के ओपर, इससे ज्यादा बढ़िया में कैसे सिक्यरोटी तुमारी कर सकता हूँ, फ्रैकलिन देखो, मुझे यहां पे चाहिए सिक्यरोटी और बीचेंगे, ओके ठीक है, मिल जाएंगे, लेकिन अभी जाना किदर है, यह बताओ ना, मैं तुम्हें यहां पे रोट्स के ओपर तो लेगे नहीं पिर सकता, अगर कहते हो तो मैं तुम्हें अपने घर ले जाता हूँ, लेकिन फ्रैकलिन घर जाके हम क्या करेंगे, सार तो हमारे पास कुई भी हल नहीं है, और हाँ कार का साइरन आफ कर दे ना तूम, कार का साइरन आफ कर दूँ लेकिन वो किसलिए, ता कि किसी को भी पता ना लग सके, कि हम लोग जा रहे हैं इस कार के अंदर, ओके ओके ठीक है, बात समझ आगी मुझे तुमारी, लेकिन दोस है उसने मुझे बताया था कि फ्रैक्लिन नाम का एक काफी अच्छा सिक्यूरिटी गार्ड है लॉसन टॉस के अंदर और उसने काफी बड़े बड़े बिजनिसमेन को सिक्यूर भी किया वै एक मिनट ठहर चाओ मुझे लग रहा आके पुलिस कड़ी भी है भाई साब पुलिस ने दुबारा से फाइरिंग स्टार्ट कर दी लग गया है और तुम मेरे मसलों को हल भी कर सकते हो ये देखो भाई साब कितने सारे पुलिस आफिसर है और सब को हम लोगों ने नीचे दे दिया इसी तरीके से इन सब को मार दो और ये सारे का सारा काम यहाँ पर करवा रहा है पुलिस कमिशनर ही करवाएगा ना क्यूंके पुलिस उसी के इंडर आती है तुम गन चला लेते हो क्या हाँ भाई सब गन तो में चला लेता हूँ चलो फिर उतरो इन से लड़ने का टाइम आ यहाँ पर ओके ठीक है चलो फाई साब एक एक को मारना है तुमने चोड़ना किसी को भी नहीं है हाँ ठीक है तुम टेंचन सारे बंदे दूर दूर खड़े वे हैं फ्रैंकलिन तो मारना तो पड़ेगा ना मैं तो कहता हूँ यहां से निकलते हैं लोग अरे देखो मेरी बात सुनो अगर तो यहां से निकल गए ना तो इन्होंने फिर हमें पूरे के पूरे लॉस सेंटास के अंदर नहीं चोड़न यार यह तो मेरी ड्यूटी है न यहां पे अब तुम्हारी जान का ख्याल रखना क्योंके मैं आलरेडी काफी ज्यादा लोगों की जाने बचा चुका हूँ यहां पे और यार मैं कभी भी किसी बंदे की ना नोकरी छोड़ना नीचाता था यह तो पतनी यार तुम लोग इ निकलो जल्दी से निकलो अब एक काम करते हैं तुम प्राइजेंट हाउस मच जाओ तुम मुझे यह पताओ कोई ओर ठिकाना है तुम्हारा जहां पर मैं तुम्हें चोड़ तूँ जाके और कहां पे चोड़ सकते हो तुम पता नहीं यार मुझे तो कुछ समय नियारी दे और असानी के साथ सारे के सारे बंडों को मार देता था इसलिए तो जब वहाँ पे पूलीस आती थी तो सबसे पहरा बंड़ा मैं ही होता था जो उनको मिलता था हां बात तो तुमारी ठीक है तो एक काम करो मेरे सेफाउस में चलते हैं तुमारा सेफाउस भी है क्या सीधा वहीं पर जाने दो, वहाँ पर पिर जा के तुम अपने कोई गार्ड्स वार्ड्स हों तो वहाँ पर बुला ले ना, फिर उनको मेरी सिक्यरोटी पर रख दे ना, फिर मैं तुम्हें बताऊंगा कि आगे क्या करना है, चलो ठीक है इस तरीके से तो काफी ज्यादा प्रॉब्लम होगी लेकिन उस सेफ हाॉस के अंदर कोई गन वगएरा होगी तुम्हारे पास या मैं गन्स वगएरा भी तुम्हें मंगवा दूँ अरे फ्रैकलिन गन्स वगएरा तो वहाँ पर नहीं होगी लेकिन तुम टेंचन आलो, तुम्हारे गार्ड्स के उपर मुझे पूरे का पूरा भरोसा होगा चलो फिर ठीक है, लेकिन तुम्हारा सेफ हाॉस है किदर अरे बस जाने दो थोड़ा सा ही आगी है क्या मतलब इसी साइड पे क्या? हाँ भाई साब इसी साइड पे तुम जाने दो ओके ओके ठीक है जाने में दे रहा हूँ और थैंक्यू यार अगेन के तुमने मेरी जान बचाई अपे यार किती दफ़ा थैंक्यू बोलेगा इस काम की में पगार ले तों फ्री में नी करता ये फ्री में तुम्हारी जान बचानी पढ़ जाती न तो भाई साब कभी भी न बचाता क्या बात करे हो फ्रैक्लिन तुम ऐसे बंदे हो क्या? हाँ भाई साब बलकूल ऐसा बंदा हूँ तब तक मैं तुम्हारे विवर्स को ये बता दूँ कि वीडियो को भी लाइक कर दूना यार ओके ओके ठीक है लो भाई साब मेरा खेल है तुम्हारा यही सीक्रेट हाउस होने वाला है अरे तुम्हें कैसे पता मुझे पता था तुमने जो मुझे लिस्स दी थी न यहां पर के तुम्हारे कहां कहां पर घर रहे हैं अबे फाई साब तुम्हें तो काफी ज़्यादा बुलिट्स लगी हैं अरे ये मेरी बुलिट्स नहीं है ये जो हम लोग पुलिस ओफिसर्स को नहीं मारा या उनकी बुलेट्स हैं सारी के सारी ओके ओके ठीक है तुम्हें काम कुरो अपने घर के अंदर जा सकते हो ठेक है फ्रैंक्लिन थैंक्यो सो मच्छ जा के कपड़े चेंज कर लो अपने हाँ हाँ वो तो मैं करूँ गई चलो यार फ्रैंक्लिन ने मेरे को गन दी यह तो गडबड़ोगी काम करो कार के अंदर बैठो नई भाई साथ कार के अंदर नहीं बैठे लगा मे मैं मारूँगा इनको क्योंके ये मेरे घर के ओपर आगे तुपारा से एक मिना ठहर जाओ, मैं यहां पर बंदे देख ले तूँ, अरे मार दिया मैं एक और को, अबे यार तुम तो काफी ज्यादा उपी हो, हाँ तो भाई साब मैं अपना ख्याल भी तो खुद रख सकता हूँ, अबे यह देखो यह राई को और बंदा यह भी गया फाई साब, मे ऐसा करो के अपने साथ दो तीन गार्ड्स ओर ले आओ, जिनको मैंने ट्रेंट किया वह यहां पर, ठीक है फ्रैकलिंट सार, अभी आगे सिरफ और सिरफ आप दो मिनट रुको, ओक्यों के ठीक है, चलो फाई साब सारे के सारे गार्ड्स मैंने बुलवा लिया जो के मुझे पता है किस प्रैजन का ख्याल रख लेंगे, तब तक मैं इनका यहां पर वेट करता हूँ, और प्रैजन के साथ ही खड़ाता हूँ, पता है इसके घर के ओपर भी कबजा कर लिया इन नूबडों ने, अरे चलो चलो फ्रैकलिंट सार ने इधर ही बुलाया है, और इधर से नивается नी इंटर हो ना, तो फिर कहा से अन्टर हो ना है, अरे कोई आगे गेट बनावे है, वहा है यहां से एंटर हो ने, चलो फ्रैकलिंट सार कही म psychiat में न हूँ, अरे नहीं नहीं, फ्रैकलिंट सार एक्दम चिल लग लग लिय थे, तो हमें के बुला लिया, फ्रैकलिंट स अचाँ बात सुनो, मेरी टाइम नी है, मेरे पास। हाँ फ्रेक्लिंससर बोलो, क्यू हो गया, ये दो बंदे में अपने साथ लिया या। ये काम तुमने काफी जाधा अचा किया, अचाँ बात सुनो, ये सामने खळा वे, लौसन टॉस का प्रेजिएंट हाँ फ्रेक्लिंट सर नजर आ रहा है बताओ करना किया इसका इसका क्या करना है ये इसका सीक्रेट हाउस है और तुम लोगों ने इसको घर के अंदर डाल के ना इसका ख्याल रखना है और एक भी बंदा इसके घर के करीब आने ना पाई कोई भी आ जाया तो इसको गोली मार दे ना तुम लोग ओके फ्रेक्लिंट सर जैसे आप बोलो अरे फ्रेक्लिंट सर लेकिन एक बात तो बताओ हाँ बोलो यहाँ पे बंदे आ सकते हैं क्या अबे भाई साब अभी 4-5 बंदे तो हम लोग वैसी मार चुकी है वो इसके घर के ओपर कबजा करके खड़े वे थे क्या बात करे यह फ्रेक्लिंट सर ऐसा भी होता है क्या हाँ भाई साब बिलकुल ऐसा होता है इसलिए ध्यान रखना वैपन्स निकालो कार में से अपनी ठेक है फ्रेक्लिंट सर अरे फ्रेक्लिंट मेरी बात सुनो आप प्रेजिंट बो क्या करना है अब अब तुमने सबसे पहले ढूंड़े लास सेंटास के कमिशनर को अब यार ढूंडे वाला काम मेरे से नहीं होता सीधा सीधा तुम बताओ वो मिलेगा किदर उसको फिर मैं खुद ही देकलूँगा ठेक है फ्रेक्लिंट तुम जाओ लास सेंटास से थी के अंदर वहाँ पे जा के फिर मैं तुम्हें काल करके बतातू किए वो मिलेगा किदर मुझे जरा अपने सेकेटरी से बात करनी पड़ेगी ओके ठीक है चलो भाई साब प्रैजिन का ख्याल अब तुम लोग ने रखना है प्रैजिन अब तुम्हारे हवाले है ठीक है फ्रैक्रेंट सेर आप चिंता ना करो हमें लोग एक ताम पढ़िया करके ख्याल रख लेंगे चलो ठीक है अबे यार ये वली कार लेके चलो नहीं यार ये तो पुलिस की कार है ना ये लेके गया तो गड़बड़ो सकती है एक काम करता हूँ अपने बंदों की कार ले जाता हूँ बलके नहीं यार पुलिस कमिशनर को पकड़ना होगा तो ये वली कार हमें काफी जादा फाइदा दे सकेगी हम हर जगा पे एकसिस भी कर सकेंगे इस कार के सरीए चलो भाई साब निकलें फटाफट से इस वले घर से और अब कमिशनर को ढूणना है और कौन-कौन बंदे थे यार देखो स्पेशल सिक्यूरिटी फोर्सिस के भी तो बंदे थे ना वाँ पे जिन्होंने प्रेजिजिएंट के उपर हमला किया था मैं सोचरों कि प्रेजिजिएंट को बोलूँ कि Special Security Forces के Head को भी मार देता हूँ उसके बाद Police Commissioner को तो भाई साब मार नहीं मारना है मैंने दो बंदे तो होगे ये बागी तो मेरा निख्याल कोई और बंदा होगा लेकिन Police Commissioner इसके पीछे क्यों पढ़ावा है भाई साब भी मुझे ये सब़ज नहीं आ रही एक में ठहर चो प्रेजिएंट की कॉल आ की अरे फ्रैकलें तुम्हें लोकेशन में ने भेज़ दी है और तुमने यहां पे लास सेंटास पुलीस कमिशनर और उसके बाद लास सेंटास का जो Special Security Forces का अदमी उसको भी मार रहा है ओकी ओकी ठीक है अच्छा बात सुनो अगर मेरी मिशन करते वे जान चली गई ना तो फाई सब तुमने मेरे चोटे भाई और डॉगी का ख्याल रख रहे जिसका नाम सिंचिनल चौप है अरे फ्रैकलें चिंता ना करो उनका भी ख्याल में रख लूँगा तुम जाओ बस अराम से ओकी ओकी ठीक है मैं देख लेता हूँ इसने खुदी से बता दिया मुझे कि मैरे मारना है यहाँ पर स्पेशल सिक्रिटी फोर्सिस के हेट को भी ये काम तो होगया काफी ज्यादा बढ़िया जा सकता हूँ इस वले रास्ते से हाँ भाई साब इस वले रास्ते से जा तो मैं सकता हूँ लेकिन अभी ये नहीं पता कि एक्जेक्ट खडवा किदर होगा यहाँ पर पुलिस कमिशनर कार को पार्क करती है निकलते हैं अब यहाँ से ये विली डियोटी मुझे काफी ज्यादा पसंदा यार एक तो बंदे को ढूना और उसके पाद उस नूपड़े का हेड़ शॉट लेना लोकेशन वैसे पुलिस कमिशनर ने काफी ज्यादा उपी जूस की है अब बस उसको यहाँ पर ढूना है लेकिन यार ये सारे का सारे अरिया खाली किसली पड़ा वै संडे है क्या नीचे कुछ बंदे खड़े इन से बात करके देखूं कि पुलिस कमिशनर मिलेगा किदर मुझे नई यार छोड़ो खुद ही ढूड़ते हैं कहीं पे तो खड़ा वाओगा कमिशनर एक काम करता हूँ ये सामने टावर बनावे इसके ओपर चड़के देखता हूँ शायद मेरे को वहाँ से कमिशनर नजर आ जाए लेकिन यहाँ पे तो मुझे भी कुई भी कमिशनर वगारा की कार नजर नहीं आरी अगर तो वो इदर होता ना तो उनकी कार्स लाजमी खड़ी होती एक मिनट ठहर जाओ भाई साब ये तो सारी की सारी पुलिस की कार्स खड़ी है लेकिन यहाँ पे तो कोई भी पुलिस आफिसर नहीं है इसका मतलब है ये सारे के सारे लोग लॉस और डॉस के साथ घदारी करें है क्योंके ये तो पुलिस का काम करते है ना यहां पर बालास ग्रूप वलों के साथ मीटिंग है यह विली कार तुम लोग देख रहे हो गाईज यह तो बालास ग्रूप के हेड की है और यह उनके गार्ड्स की कार है इसका मतलब यह कि सारे के सारे यहां पर मीटिंग करने के लिए आए वे हो सकता है यहां से भी वियू क्लियर हो जाए पहले मैंने सोचा था कि टावर के ओपर चड़के देखे लेकिन यार टावर मुझे रीजेने बनी लग रहा और वैसे भी वो काफी ज्यादा उपर है और मैरी चाहता कि यह विली मिटिंग मेरे हाथ से निकले आज लाजमी उनको पकड़ना है मैंने और नूबडो का बंदो बसका ना पड़ेगा लासेंट टास की प्रेजिजेंट की सिक्यूरिटी जब मेरे हाथ लगी है तो फाई साब उसको पूरी के पूरी जिम्हतारी के साथ मैं निभाऊंगा और उसका पूरे का पूरा ख्याल रखूँगा क्यूंके यार वो मेरे को काफी बड़ी या सेलरी जो दे रहा है इस वज़े से और मेरा तो वैसे भी काम यही है लोगों को प्रोटेक्शन देना एक मिनट ठहर जो बे यह बिल्डिंग किती ज्यादा बड़ी है यार अभी समझ नहीं आ रही कितना और उपर जाना है कितने फ्लोस रह गया यार इसके अवे थैंक गॉड यार आखरी फ्लोर रह गया और आलमस्ट हम लोग इसके उपर भी पहुंच चुके है फाई साब सामने मीटिंग चल रही है हाँ यार सामने ही मीटिंग चल रही है सनाइपर निकाल के नूबनों को मारना पड़ेगा मुझे यांपे एक मिनट ठहर जओ कोई साइट पे देख तो नहीं रहा नई यार मुझे तो कोई नी देख रहा ये खड़ाव है पुलिस कमिशनर और उसके बाद ये फाई साब खड़ाव है बालास ग्रूप का हेड़ एक मिनट है जो यहाँ पे और ऐसी क्या चीज़ है जो के यहाँ पे मीटिंग में ये लोग एक्सेंज करेंगे क्योंके मुझे ऐसा फील हो रहा है कि बालास ग्रूप अब ये नहीं पता कि पूलीस वले इनको पैसे दे रहे हैं ये लोग पूलीस कमिशनर जो है ना वो 12 ग्रूप वो लोग को हायर कर रहा ह। प्रेजर्ण को मारने के लिए लेकिन यार जो भी कर रह अब हमें उससे क्या हमारा काम तो है इनके हेड्स का हेडश आट ले लेना एक काम करतों इन नूबनों की कारवार तबाह करते तो भे फाई साब ये तो फॉरन से भी पहले नीचे आगे लगता है कोई लिफ्ट वे गएरा लगी वी थी अंदर अरे फाई साब ये देख सकते हो बालास के बंदे भी आगे और साथ में पुलीस के बंदे भी आगे कराएवा नॉर्मली तो मैं अपने साथ एक दो गाड़ रकता हूँ क्योंके जब भी गएं पे मैं सेक्यरिटी देता हूँ एक मेने ठहर जाओ, काफी देर से गोली बोली बारी जा रहा है, यह देखो या, यह लोग है कि टलने का ना मिली ले रहे, इसलिए एक एक को पका करके मारना पड़ेगा, ताकि यह लोग दुबारा उठना सकें, अबे यह किदर किदर से आई जा रहे हैं यार, एक यह खड़ वै दोनों के दोनों गए, मेरा ख़्याल है, इदर भी कुई बंदा होने वाला है, नई यार, अवाज आर ये मुझे किसी की शायद कुई बंदा जिंदा है, यह यह जिन नवे जिंदा है, लेकि न Luis आप यह लुग तक को कुई पिन नजर ने भारा, चलो यह गुड़ हो अब मैं उड़ाओंगा इधर इनकी कार्स को पाई साब देखो कि या बढ़िया किसम का ब्लास्ट हो किया और पुलिस की कार्स को भी क्यूंके ये लोग जा रहे थे प्रैजिएंट को मारने के लिए अब यार में जे खुद भी थोड़ा सा गोला बोला लग या लेकिन चलो क कोई बात नहीं ये देखो भाई साब सारी की सारी पुलिस कार्स उड़ा दी ये एक रही थी इसको भी उड़ा देता हूं मैं अब तो ये लोग यहां से भाग के जा भी नी सकते चलो यार निकलें यहां से बें ये गोली कोन मार रही है ये पुलीस आफिसर एक खड़ावा यहां पर हाँ यह आइडिया ठीक है ऐसे मिशन्स के अंदर तो यार वैसे भी पैसा भी मिलता रहता और गोल्ड भी मिलता रहता है होप सो यार पैसा भी बहुत ज्यादा होगा और यहां पर गोल्ड भी होगा अब तो यह लोग पका गए, एक भी बंदा नहीं बचेगा, लो भाई साब मार दिया, अल्मोस सारों को मेंने, हाँ यार, बालास गुरूप वले भी मर गे और पुलिस आफिसर्स भी मर गे, अब यहाँ पे देखता हूँ पैसा कितना है, यह देखो यार, कितना ज्यादा पै ने, अबे पहले मुझे तो बोलने दे ना, हाँ हाँ बोल बोल, एक ट्रक लेकर आना है, कंस्रक्शन साइट के उपर, वहाँ पे बहुत सारा गोल्ड पढ़ा वे, और उसके बार धेर सारा पैसा पढ़ा वे, वो सारे का सारा पैसा और गोल्ड उठा के तू किसी भी सेफ ओपर ले जा, मैं आज ड्यूटी आफ करके फिर तेरे पास आता हूँ, अरे फ्रैक्लेन, पकी बात है ना, कि असली गोल्ड है, भाई साब दिखने में तो असली लग रहे है, और पैसे भी दिखने में एकदम असली लग रहे है, ठीक है फ्रैक्लेन, लोकेशन बेज, बाक लोके एकदम से अमीर भी हो जाएंगे, और आज वाला मिशन भी सक्सेस्फुल हो जाएगा, लेकिन नहीं यार, अब भी तो मैंने स्पेशल सिक्रूरी फोर्सिस के हेट को भी मार रहा है, याँपे, फैर वो भी हम लोग मारी देंगे, उसमें कौन सी बड़ी बात है, खु हाँ बोलो बाइस अब क्या गडबड़ है, गडबड़ याँपर यहाँपर यह है, कि बालास ग्रूप वले भी इदरी थे, और उसके बाद यहाँपर पुलिस कमिशनर भी था, तो मैंने सारों कोई मार दिया, अरे गोड यार गोड, और तुम्हें कुछ पता है, कि यह व एक्दम जबरदस, कार मैंने वैसे इदरी खड़ी की थी, थेंग गड़ यार अभी भी इदरी खड़ी है, पर यार अब किसकी कॉल आगी मुझे, अरे फ्रेकलिन लोकेशन पे मैं पहुंच गया हूँ, क्या बात कर रहे है, लोकेशन पे पहुंच गया हूँ, हाँ फ्रेक बात करता हूँ तेरे से, हाँ, हाँ, ठीक, ठीक है, बाई, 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 मैं रखता हूँ पेर, चलो यार, अभी हम लोगने जाने सीधा, स्पेशल सिक्रेटी फोर्चिस के हेट को मारने के लिए, लेकिन लोकेशन आई नहीं, एक मैं ठेहर चो चेक करने तो, अभी फाई हाँ पे जा के देखता हूँ के स्पेशल सिक्रेटी फोर्चिस का हेट क्या करे है, बाई, ये कौन लटका वे इदर, अरे नहीं यार, हमारा कोई भी नहीं है, चलो भाई साब चाने दो, काईज यार, तुम लोग फटटफट से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक् गाड़ी को एकदम यूटर्न देते हैं न, उसके बाद एकदम बर्गर शॉप के अंदर जाएंगे, अभी मुझे ये री पता के मीटिंग बर्गर शॉप के अंदर चल रही होगी के नहीं, लेकिन फाई साब तुम लोग देख सकते हो, ये खड़े वे, यहाँ पे पर शॉट पी नहीं ले सकता में, क्या करूं, क्या करूं, क्या करूं, अभी समझ कुछ नहीं आ रहा, मुझे कहां से एंट्री करूं यार में, एक मिनट ठैर जाओ, इस बिल्डिंग की बैक साइड से जा सकता हूं में, लेकिन यहाँ से रास्ता मिलेगा तो भाई साब जा लेकिन यार यहाँ पे प्रॉब्लम है, अब यार कॉल किसकी आ की, आफ रेक्रेंट बात सुन, गोल्ड भी उठा लिया, पैसे भी उठा लिये, अच्छा यार ट्रेवर, उसको अब तु सेफ लोकेशन के ओपर ले जा, मैं मिशन के ओपर हूँ है, हाँ हाँ ठीक है, मैंने लेका के मैं तरे को बता दूना, ओके, ओके, ठीक है, सुन लिया, मैंने, कितर यार, मिशन के बीच में गनूबडे ने कॉल कर दी, मेरा ख्याल है, मुझे स्टिकी बॉम का यूज करना पड़ेगा, हाँ यार, ये देखो, स्टिकी बॉम का यूज करता हूँ, ये चल कह रह तो एक इस वली कार के ओपर बॉम अगर मेरा लग गया ना, तो काफी बढ़िया काम हो जाना है, फाई साब, तुम लोगों ने तो देख लिया, क्या मस काम हो गया यहां पे, एक मैंने ठहर जाओ, ठहर जाओ, अभी ये वाला बॉम फैंका, और ये भी गए सारे के सारे, अ फाई साब ये वाला मिशन हो गया, वो भी ओपी करके, लेकिन एक में टुक जाओ यार, यहां पे कुछ बंदा आया है, जिसने मेरे पर गोली चलाई है, अब ये बंदा कौन है, पता नहीं, मेरा खैले इनके सिक्यूरिटी को देख रहा होगा, फाई साब बार दियास को भ हाँ फ्रैकलेन बोलो, क्या हो गया, मिशन हो गया, क्या कम्प्लीट, हाँ बाई साब मिशन कम्प्लीट हो गया, और अभी मैंने स्पेशल सिक्यूरिटी फोर्स के हेट को तो मार दिया, लेकिन इसकी जिसके साथ मीटिंग चल रही थी ना, वो बंदा मुझे नहीं पता कौ है, अरे एकदम बड़ी हा सिक्यूरिटी गार्ड्स हैं तुमारे, काफी एच्छे हैं, काफी ख्याल रख रहे हैं मेरा, चलो ठीक है में निकलता हूँ फिर, हाँ ठीक है तुम निकलो फिर, चलो यार गाईज, अब फटा फट से चले हम लोग ट्रेवर के पास जाके मैं ज घर आजा, अपने घर आजू लेकिन वो किसलिए, अवे नुबड़े अपने घर आत, उसे ही ना फिर बताता हूँ में, ओके ओके ठीक है मैं आ रहा हूँ, घर बुला लिया यार इसने, लगता है सारे का सारा गोल्ड और पैसा घर लेके चला गया है, चलो ये भी अच्छी अरे का सारा गोल्ड भी लाए के नहीं, ट्रक तो यार एकदम खाली पड़ा वे यांपे, अबे ट्रेवर किदेर है तू, अरे फ्रैकलिन नीचे खड़ावों में, अरे भाई साब ये क्या कर रहे, अरे खुशी में काफी पी रहा हूँ, काफी पीएगा क्या तू, नहीं बाई साब काफी नीचे पीओंगा, थैंक गड़ तू, सारे का सारा पैसा भी लिया आया, और उसके बाद सारे का सारा गोल्ड भी लिया आया, अबे चौप कैसा यार तू, अरे फ्रैकलिन एकदम बढ़िया, अच्छा बता सिंचिन के दिर है, अरे सुबह तो तू उसको स स्टेर से उतारा था इसको, अच्छा यार हेल्प करा देता हूँ में तेरी, अच्छा यार चौप ज़ओ मिंट के लिए साइट पर हो जब बात करें याँ पे, अरे फ्रैकलिन मेरे को भी कुछ ले के देगा ना यार तू, क्या चाहिए तेरे को चौप, अरे यार तू मेर को ऐसा करना के कोई बड़ी आसी कार ले दे ही, हाँ ठीक है ठीक है ले दूँगा में, अच्छा ठीक है और क्या करना है, गोल्ड मेरा हो गया दा और फिर, उसके बाद यहाँ पे यह तीन करेट से ना पैसों के, एक करेट तू ले जा, दो मेरे होगे, ठीक है फ्रैकलिन, एसे ऐसे मिशन यार रोस कियाकर, हाँ फ्रैकलिन, यार ऐसे मिशन रोस कियाकर, अच्छा यार चौप ऐसे मिशन आज के बाद में रोस करूँगा, चलो ठीक है गाईज, यार कैसी लगी, तुम लोगों को वीडियो मेरे को फट़ा फट से कमेंट करके बताना, यार वीडि वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाबाई